नमस्कार दोस्तों, नमस्कार। GLC IAS परिवार आपका स्वागत करता है। मैं Kamini Kaushal लेकर आ गई हूँ मध्य प्रदेश के महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसरों की सीरीज़। दोस्तों आज हम लोग स्टार्ट करेंगे Part 11। चलिए दोस्तों देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। देखिए दोस्तों ये रहा हमारा पहला क्वेश्चन। मध्य प्रदेश में पर्यटन विकास निगम की स्थापना कब की गई? क्या है क्वेश्चन दोस्तों? मध्य प्रदेश में पर्यटन विकास निगम की स्थापना कब करी गई? ए बी सी डी हमारे पास चार ऑप्शन है। देखिए दोस्तों पर्यटन विकास निगम की मैं आप लोगों से बात करती हूँ। देखिए कि जो अपना मध्य प्रदेश है यह प्राकृतिक, अ, धरोहर, मतलब चाहे मध्य प्रदेश हो या पूरे भारत की मैं बात करूँ आप लोगों से, तो यहाँ पर चारों तरफ ही क्या है कि प्राकृतिक धरोहर से घिरा हुआ है। जैसे कि मैं बात करूँ आपके कुछ धार्मिक प्लेसेस हैं, जैसे मंदिर हुए हैं आपके, कुछ ऐतिहासिक प्लेसेस हैं, अलग-अलग तरह के प्लेसेस हैं जिनको कि सरकार का ऐसा मतलब सरकार के लिए ऐसी रणनीति बनाई गई है कि जो कि इनका ध्यान रखें, इनका संरक्षण करें और इनको अच्छे से, अ, संभाल के रखें, क्योंकि ये क्या है हमारे पूर्वजों के द्वारा, अ, दिए गए उपहार में है, ऐसा माना जाता है। तो दोस्तों इनके संरक्षण के लिए हम लोगों ने एक पर्यटन, क्योंकि देखिए इनके संरक्षण के लिए एक कोई सा भी एक विभाग हो जो कि इनकी देखरेख करे, तो मरे-, मध्य प्रदेश पर्यटन विकास का जो स्थापना करी गई वो इसी को ही लेकर करी गई। ठीक है, तो देखते हैं हमारा जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा बेटा। सेकंड वाला जो होगा हमारा राइट आंसर होगा 1978 में आपके मध्य प्रदेश के पर्यटन विकास निगम की स्थापना की गई थी। इसको देख लेते हैं इसका डिस्क्रिप्शन दोस्तों। देखिए मध्य प्रदेश में पर्यटन विकास के लिए वर्ष 1978 में पर्यटन विकास निगम की स्थापना करी गई। इसके अतिरिक्त मध्य प्रदेश में पर्यटन विकास एवं प्रोत्साहन, देखिए दोस्तों आपके मध्य प्रदेश को जो है पर्यटन विभाग के लिए मतलब, अ, जो आपके, अ, ऐतिहासिक जो चीज़ें हैं या फिर आपके धार्मिक स्थल हैं, इनको संरक्षित करने के लिए एक प्रोत्साहन भी जो है दिया गया है मध्य प्रदेश को। इसी के लिए बाईस, बाईस फरवरी 2017 को मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड का गठन किया गया। मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड का भी गठन जो है आपका किया गया, क्योंकि जो ऐतिहासिक चीज़ें हैं इनको देश विदेश से लोग, अ, जो होते देखने के लिए आते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा दोस्तों आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। मध्य प्रदेश में पर्यटन नीति कब शुरू करी गई? मध्य प्रदेश में पर्यटन नीति कब शुरू करेगी? ए बी सी डी ऑप्शन है हमारे पास। राइट आंसर होगा दोस्तों हमारा बी जो है राइट आंसर होगा। 2012 में पर्यटन नीति जो है आपकी मध्य प्रदेश की शुरू की गई। इसका डिस्क्रिप्शन देख लेते हैं हम लोग। देखिए दोस्तों मध्य प्रदेश पर्यटन नीति दो हज़ार बारह, बारह में जो क्या करा गया था बेटा, इसको स्टार्ट करा गया था और 2014 में इसे संशोधित किया गया था। इसका मुख्य उद्देश्य क्या था? पर्यटक क्षेत्रों का विकास एवं शुद्धिकरण करना। शुद्धिकरण मतलब क्या? जैसे कि मान लो आपके धार्मिक स्थल है, जैसे उज्जैन हुआ आपका मंदिर है, महाकालेश्वर जी का मंदिर है जहाँ शिप्रा नदी जो है बहती है, तो नदी भी अब जैसे क्या होता है कि नदियों को शुद्धिकरण करना, मतलब आप लोग देखते हैं कि जो अमावस्या वगैरह आती है जहाँ पे स्नान करने जाते हैं तो ये लोग उसी टाइम उसी टाइम या फिर इसके पहले भी इसको क्या करते हैं, नदी को साफ़ करते हैं, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे लोग होते हैं या बारिश का अगर समय होता है तो कचरा बहकर आ जाता है, या और भी लोग भी उसमें कर देते हैं, जैसे कि अस्थियाँ वगैरह प्रवाह कर देते हैं नदियों में। उसी तरीके से इसके शुद्धिकरण के लिए कि नदियाँ भी जो क्या रहे, साफ़ रहे, तो उसके शुद्धिकरण के लिए जो है क्या करेंगे, निजी प्रवेश प्रोत्साहन करें और मध्य प्रदेश के जल पर्यटक गतिविधि को संचालित एवं संवर्धित करने के उद्देश्य से 28 फरवरी 2017 को जल पर्यटन नीति भी जो है आपकी स्टार्ट करी गई थी दोस्तों, ठीक है। चलो आई होप कि आपको ये वाला क्वेश्चन समझ में आया होगा। बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए दोस्तों, MPPSC की मेंस की क्लासेस हमारे यहाँ स्टार्ट होने वाली, जिसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों ही मीडियम अवेलेबल रहेंगे और ट्वेंटी थर्ड से जो है स्टार्ट होने वाली है बैचेस हमारी, ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ही है। आप लोग हमारी GLC एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हैं, ऑनलाइन भी हम आप लोग हमसे जुड़ सकते हैं। चलिए दोस्तों देखते हैं अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, खजुराहो मंदिर किस शैली में निर्मित है? देखिए दोस्तों क्वेश्चन बहुत ही प्यारा है और इस टाइप का जो है क्वेश्चन हर एग्जाम में जो है पूछा जाता है। देखिए दोस्तों तो ए बी सी डी हमारे पास जो है चार ऑप्शन है। देखिए दोस्तों तो जो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, हमारा नागर शैली होगा। क्या होगा दोस्तों, नागर शैली होगा। दोस्तों मैं बात करती हूँ आप लोगों से कि नागर शैली जो है इसका विकास कहाँ से हुआ। तो नागर शैली का जो विकास हुआ दोस्तों आपका हिमालय से लेके, आपका जो हिमालय है उत्तर की तरफ, उस हिमालय से लेके विंध्याचल जो आपकी रेंज है वहाँ तक जो है आपका नागर शैली का विकास दोस्तों हुआ है। बात करती हूँ आपके द्रविड़ शैली की, तो बेटा द्रविड़ शैली जो आती है आपके दक्षिण में ही आती है आपके दक्षिण में जहाँ से जो कृष्णा नदी जहाँ ख़त्म होती है वहाँ के बाद जो आपका दक्षिण जो आता है एरिया, उस दक्षिण वाले भाग से जो है आपकी द्रविड़ शैली जो है बेटा स्टार्ट होती है, ठीक है। और इसके बारे में हम थोड़ा और डिस्क्रिप्शन देख लेते हैं। देखिए आपका जो राइट आंसर होगा बेटा क्या होगा, नागर शैली होगा। देखिए नागर शैली की मैं बात करती हूँ, मंदिरों की जो बनावट होती है, जिस तरीके की उनकी संरचना होती है वही क्या कहलाती है, उनकी शैलियाँ कहलाती है। अलग अलग तरह की जो है शैलियाँ बनी हुई होती है, ठीक है। और अलग अलग तरीके की शैलियों में ही मंदिरों का निर्माण जो है आपका हुआ रहता है, ठीक है। चलिए इसको एक्सप्लेन मैं आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ। देखिए बात करिए आपके कौन से मंदिर की बेटा, खजुराहो के मंदिर की जो बात करिए, जो कि बहुत ही वास्तुकला का एक अद्भुत नमूना जिसको बोला जाता है, ठीक है। मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में स्थित खजुराहो मंदिर एक भारतीय स्थापत्य एवं शिल्पकला का उत्कृष्ट उदाहरण है। किसका बेटा? शिल्पकला, शिल्पकला का जो है क्या एक उत्कृष्ट उदाहरण है। कौन सा आपका? खजुराहो मंदिर। और यह नागर शैली में निर्मित है। किसमें बेटा? नागर शैली में जो है निर्मित। मैं नागर शैली के और द्रविड़ शैली के टेम्पलों के बारे में इसके बाद में आपको एक्सप्लेन कर दूंगी बेटा, ठीक है। देखिए यह जो मंदिर है चंदेल शासकों द्वारा बनवाया है। किन के द्वारा बेटा? चंदेल शासकों के द्वारा जो है खजुराहो मंदिर आपका बनवाया गया है। और यह आपकी कौन सी दसवीं और ग्यारहवीं ग्यारहवीं शताब्दी में जो है बनवाया गया है, ठीक है। इसमें एक और बात करती हूँ, बहुत इंटरेस्टिंग बात है बेटा, यहाँ पर पहले पिचासी मंदिर थे। कहाँ पे? खजुराहो में आपके जो है पिचासी मंदिर थे, लेकिन वर्तमान में इन मंदिरों की जो है संख्या जो है क्या हो गई बेटा? कम हो गई। कहीं कहीं पे किताबों में बाईस दी गई और कहीं कहीं पे जो है पच्चीस दी गई है, ठीक है। अब इसको क्या है, विश्व धरोहर की सूची में भी इसको शामिल किया गया है। कब करा गया बेटा? अठारह सौ छियासी में जो है इसको विश्व धरोहर की सूची में जो है क्या क्या करा गया बेटा? इसको शामिल करा गया आपके खजुराहो के मंदिर को, ठीक है। क्योंकि दोस्तों देखिए ये जो विश्व धरोहर की सूची में जो शामिल करा गया इसके रीज़न थे क्योंकि क्या हो रहा था कि ये जो मंदिर जो बना हुआ था ये बहुत ही सुंदर मंदिर बना हुआ है जो कि नागर शैली में बना हुआ था। नागर शैली में बेटा इसमें क्या होता है कि इसकी जो चौड़ाई होती है वो क्या होती है, चौड़ाई जो होती है बहुत कम होती है ऐसे मंदिरों की, और जो लंबाई होती है वो क्या होती है बहुत ज़्यादा, मतलब शिखर से जो लंबाई होती है, तल से लेकर शिखर तक की जो लंबाई होती है वो बहुत ज़्यादा होती है, और जो चौड़ाई होती है वो क्या होती है बहुत ही कम होती है, ठीक है। तो फिर इसकी मतलब इसकी देख रेख के देख रेख करने के लिए इसको भैया सुरक्षित करने के लिए कि ये प्राकृतिक धरोहर है इसको सुरक्षित किया जाए, अपने जो वंशज थे उन लोगों ने इसको बनवाया था, चंदेल वंशों ने, तो इसीलिए इसको क्या करा कि इसको विश्व धरोहर सूची में शामिल करा गया, ठीक है। और 2009 में कब बेटा? 2009 में से सात आश्चर्य, मतलब आपके जो जो सेवन वंडर्स है उसमें इसको क्या करा गया, शामिल इसको करा गया, ठीक है। अब बेटा ये जो मंदिर है आपका ये तीन दिशाओं में बटा हुआ है अलग अलग, ठीक है। पहले मैं बात करती हूँ आपसे, एक तो पश्चिम में समूह है मंदिरों का, दूसरी बात करती हूँ आपके पूर्व में मंदिरों का समूह है, दूसरा आपके जो है नीचे आपका जो है दक्षिण में मंदिरों का समूह है। अगर इन केस एक ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछ ले कि खजुराहो के मंदिर में किस दिशा में मंदिरों का समूह नहीं है, तो बेटा आप लोगों को याद होना चाहिए कि आपके जो है उत्तर दिशा में किसी भी मंदिर का समूह नहीं है, क्योंकि पश्चिम में आपके जो है कंदारिया मंदिर हुआ, बहुत सारे टेम्पल जो है आपके इधर आएंगे, और पूर्व में भी बहुत सारे मंदिर हैं, ठीक है, नीचे भी आपके बहुत सारे जो है मंदिर हैं। तो ये मंदिर भी मैं आपको भी एक्सप्लेन कर दूंगी, ठीक है। देखिए पश्चिम समूह में, और जो पश्चिम समूह बेटा ये क्षेत्रफल एरिया के अकॉर्डिंग भी बड़ा है, जो पश्चिम समूह है खजुराहो मंदिर का एरिया वाइज भी बहुत बड़ा है, और सर्वाधिक मंदिरों की संख्या भी बेटा यहीं पर ही। कौन सा? देखिए ये आपका मान लो खजुराहो मंदिर है, ये इसके डायरेक्शन है, ये वाला आपका पूर्वी समूह है, कौन सा समूह बेटा? पूर्वी समूह। ये वाला है आपका जो है कौन सा? पश्चिमी समूह है। कौन सा समूह बेटा? पश्चिमी समूह है, ठीक है। और नीचे वाला जो समूह है आपका कौन सा है?
दक्षिणी समूह, कौन सा? दक्षिणी। और उत्तर वाला जो है समूह नहीं है, उत्तर जो समूह है वो आपका जो है इसमें बेटा नहीं है, ठीक है, उत्तर वाला जो समूह नहीं। और इसमें पश्चिम की मैं बात करूं आपसे तो पश्चिम में भी, पश्चिम जो मंदिर जो समूह है इसमें एक जो मंदिर है जो बाउंड्री के बाहर है, बाउंड्री के क्या बेटा बाहर है, कौन सा है ये मंदिर? मतंगेश्वर मंदिर। कौन सा बेटा? मतंगेश्वर मंदिर जो है ये बाउंड्री के बाहर है। जैसे कि जब भी अगर आप लोग खजुराहो जाएंगे घूमने तो यहाँ पर इस मंदिर का जो है टिकट नहीं लगता है। क्यों? क्योंकि ये मंदिर उसकी बाउंड्री के बाहर बना है। मतंगेश्वर जो मंदिर है ये भगवान शिव जी को समर्पित है, ठीक है। तो ये जो मंदिर आपका बाहर बना हुआ है और ये जो है ये मंदिर जो है आपका पश्चिमी समूह में आएगा। कहाँ पर बेटा? इस वाले जो पश्चिमी समूह, इस पश्चिमी समूह में ही जो ये वाला मंदिर आपका आएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए अब, अब मैं आगे अपन लोग बढ़ते हैं। देखिए इसी मंदिर में जो है आपका कंदारिया का महादेव का मंदिर, कंदारिया महादेव मंदिर जो है कि बहुत ही बड़ा मंदिर है, ठीक है। उसके बाद आपका चौसठ योगिनी का मंदिर, चौसठ योगिनी का मंदिर। देखिए बेटा अभी जो आपका MPPSC mains का जो पेपर था इसमें ये वाला जो क्वेश्चन पूछा गया था कि चौसठ योगिनी का जो मंदिर है कौन सा वो मंदिर है जो गोलाकार है। देखिए तो ज़रूरी नहीं कि सारे मंदिर गोलाकार ही हों, चौसठ योगिनी मंदिर, ठीक है। बात करती हूँ मैं आपके मध्य प्रदेश के मुरैना की जो बात करती हूँ, जिससे कि उस चौसठ योगिनी मंदिर के तर्ज पर आपका संसद भवन का निर्माण हुआ है, वही एकमात्र मंदिर है जो मतलब गोलाकार है। गोलाकार मंदिर बहुत सारे हैं, लेकिन चौसठ योगिनी में जो आपका मुरैना में जिसका शेप कैसा बना हुआ है, ऐसा गोलाकार जो है शेप इसका बना हुआ है, ठीक है। उसके बाद जो आता है आपका विश्वनाथ का मंदिर आता है, आपका लक्ष्मण मंदिर है, मतंगेश्वर मंदिर बेटा मैंने पहले ऑलरेडी बता दिया कि मतंगेश्वर मंदिर जो है आपके पश्चिमी घाट की सीमा से बाहर है, ठीक है। तो ये रहा आपके मंदिर। उसके बाद करती हूँ बेटा मैं आप लोगों से पूर्वी, पूर्वी जो समूह, पूर्वी समूह की बात करती हूँ। तो इस समूह में पार्श्वनाथ का मंदिर है। देखिए ये पूर्वी जो आपका है यहाँ पर, यहाँ पर ये यहाँ पर क्या है आपका पार्श्वनाथ का। देखिए यहाँ पर जो तीन चार मंदिर है वो आपके जो है जैन धर्मों से संबंधित है, और चार मंदिर जो इधर ऊपर दिए वो आपके हिंदू धर्म से संबंधित है। किससे संबंधित है बेटा? पूर्वी घाट की मैं मतलब पूर्वी जो समूह है खजुराहो मंदिर का उसकी बात कर रही हूँ। यहाँ पर चार मंदिर जो है आपके जैन मंदिर है और चार मंदिर जो है आपके जो जैन धर्मों से संबंधित है। पार्श्वनाथ का मंदिर हुआ, घटई मंदिर हुआ, आदिनाथ का मंदिर हुआ, ठीक है। दक्षिण में भी मैं बात करती हूँ बेटा, आपका जो दक्षिण है देखिए दक्षिण मतलब नीचे वाला जो हिस्सा आपका है, यहाँ पर आपके दुल्हादेव मंदिर है। कौन सा बेटा? दुल्हादेव मंदिर है। और आपका एक, एक कौन सा महादेव मंदिर है यहाँ पर भी, ठीक है। यहाँ पर भी आपका क्या है, एक महादेव मंदिर है, ठीक है बेटा। तो ये जो क्वेश्चन आपका जो है एग्जाम में समूह से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, और आपसे ये वाला क्वेश्चन भी पूछ लेगा बेटा का निर्माण कब होता है। निर्माण हुआ आपका 950 में, 950 ईस्वी से, मतलब 950 मतलब 1000 ही मान सकते हैं। 950 से लेकर जो आपका निर्माण हुआ 1150 तक जो है आपका किसका हुआ बेटा, इसका निर्माण हुआ, किसका? खजुराहो के मंदिर का निर्माण हुआ। दूसरा क्वेश्चन मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी बेटा कि इसकी जो खोज करी थी वो किसने? 1818 में। 1818 में जो खोज करी थी वो किसने करी थी? फ्रैंकलिन ने करी थी। किसने? फ्रैंकलिन ने जो इसकी खोज करी थी 1818 में, ठीक है। और ध्यान आकर्षित किसने किया था? ध्यान आकर्षित आपको करा था अठारह सौ अठारह सौ अड़तीस में। किसने करा था? टी एस बर्ड ने। किसने करा था बेटा? टी एस बर्ड ने क्या करा था बेटा इसका? मतलब कि ये एक मंदिर बना हुआ है जो कि बहुत ही अच्छा है और बहुत सारी सत्यात्मिक शिल्पकला का उत्कृष्ट उदाहरण जो मंदिर है। तो इसकी तरफ जो ध्यान आकर्षित करा पुरातत्व विभाग का, वो किसने करा? आपका टी टी एन एस बर्ड ने। किसने करा बेटा? टी एस बर्ड ने जो इसको तरफ ध्यान आकर्षित करा। और दूसरी बात मैं करती हूँ आपसे कि इसको इन मंदिरों के विस्तृत जो व्याख्या करी है, इन मंदिरों की पूरी जो विस्तृत व्याख्या करी वो किसने करी बेटा? आपके कनिग्न ने करी। किसने करी है? कनिग्न। कनिग्न ने करी कि इसकी पूरी व्याख्या करी, पूरे मंदिरों का जो है विस्तृत वर्णन जो है इन्होंने इसका किया है, ठीक है बेटा। ये रहा आपका खजुराहो का मंदिर, जिसके बारे में मैं कोशिश करी कि पूरा बहुत सारी चीज़ों को लेकर आ सकूँ, लेकिन हर मंदिर के बारे में डिस्क्राइब करना पॉसिबल नहीं। तो जो आपका प्रश्न था, प्रश्न के जो था उसके अकॉर्डिंग जो मैं पूरा लेकर आने की मैंने कोशिश करी। आई होप कि आपको समझ में आया होगा दोस्तों। बढ़ते हैं हम लोग हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए ये रहा आपका खजुराहो मंदिर, मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए, शायद किसी ने नहीं देखा हो तो। देखिए ये रहा मंदिर। देखिए जो नागर शैली जो होती है उसमें ये जो शिखर होता है, शिखर शिखर की ऊंचाई बहुत ज़्यादा होती है बेटा नागर शैली में, ठीक है। शिखर की जो ऊंचाई बहुत ज़्यादा होती है। और ये जो मंदिर है देखिए ये देखिए कितना ज़्यादा बड़ा है, और इसकी जो इसके पास से अगर हम लोग देखते हैं इसमें बहुत अच्छे से इसमें डिज़ाइन वगैरह जो है करी है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि कंदारिया महादेव मंदिर का निर्माण किसने करवाया था। क्वेश्चन क्या है बेटा कि कंदारिया महादेव का मंदिर जो है, मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही जब आपको एक्सप्लेन करा था तो मैंने बताया था आपको कि किस वंश ने खजुराहो मंदिर की स्थापना करी। खजुराहो के मंदिर में ही आपका जो है कंदारिया मंदिर आता है, आपके पश्चिमी पश्चिमी जो समूह वहाँ पर आता है, ठीक है। तो ए बी सी डी जो हमारे पास चार ऑप्शन है, जिसमें से राइट आंसर हमारा क्या होगा बेटा, डी जो है हमारा राइट आंसर होगा। कौन सा वंश? चंदेल वंशों ने जो क्या किया था आपके कंदारिया महादेव मंदिर का जो है निर्माण करवाया था, ठीक है दोस्तों। देखिए अब ये ये जो मंदिर है इसकी भी बहुत स्पेशलिटी है, क्योंकि जो है क्वेश्चन भी यहाँ से आपके हमेशा जो उठते हैं कंदारिया महादेव का मंदिर, क्योंकि कितनी बार पता डायरेक्टली इनडायरेक्टली वो ये पूछ लेता है कि कंदारिया जो महादेव का मंदिर है वो आपका कहाँ पर आता है, ठीक है। तो वो आपका कहाँ पर आता है बेटा, खजुराहो में आता है, ठीक है। या फिर छतरभुज भी पूछ लेता है, ठीक है, छतरभुज भी दे देगा ऑप्शन में। खजुराहो मंदिर सबसे विशाल मंदिर है। देखिए पश्चिमी समूह का, पश्चिमी समूह का खजुराहो में जो है वो कंदारिया महादेव का मंदिर जो है विशाल है। ये भगवान शिव को समर्पित है। देखिए कंदारिया महादेव का मंदिर शिव को समर्पित है, ठीक है। यहाँ पर नंदी की सबसे ऊंची प्रतिमा है। नंदी जो है मतलब भगवान शिव के जो है वाहन, वो उनकी यहाँ पर क्या प्रतिमा है, जिसका निर्माण चंदेल शासकों के विद्याधर ने करवाया था। किसने करवाया था बेटा? विद्याधर ने जो है इसका निर्माण जो है करवाया था। इसकी तुलना आपके भुवनेश्वर लिंगराज मंदिर से करी जाती है। किससे तुलना करी जाती? लिंगेश्वर जो मंदिर है आपका भुवनेश्वर का, उससे इनकी तुलना जो है करी जाती है, ठीक है। अब बात करती हूँ आपसे चौसठ योगिनी के मंदिर की बात करती हूँ। देखिए दोस्तों खजुराहो के जो मंदिर है, नागर शैली के मंदिर जो आपके बने हुए हैं, ये आ, पत्थरों को काट काट कर बनाए गए हैं। किसको? पत्थरों को काट, इसमें कोई चूना, मिट्टी और सीमेंट वगैरह नहीं लगी। पत्थर के ऊपर पत्थर और पत्थर के ऊपर पत्थरों को काट काट कर नक्काशी करके उनको जो है बनाया गया है, ठीक है। तो ये जो बना हुआ है ये एक आ, मतलब पत्थर ही के ऊपर ही इसका निर्माण करा गया है। तो ये पत्थरों की हाइट के कारण इस मंदिर की हाइट कैसी लगती है, बहुत ज़्यादा लगती है, ठीक है दोस्तों। चलिए, तो इसकी जो तुलना किससे करी जाती है बेटा, आपके जो है भुवनेश्वर जो लिंगराज मंदिर है उससे तुलना इसकी करी जाती है, ठीक है। अब बात करती है चौसठ योगिनी। यह मंदिर ग्रेनाइट पत्थरों पत्थरों से निर्मित है। किससे निर्मित है बेटा? ग्रेनाइट पत्थरों से निर्मित है। यह खजुराहो का सबसे प्राचीन मंदिर है, है ना, जो कि शिवसागर झील के दक्षिण पश्चिम में स्थित है। कौन सी झील बेटा? देखिए आपसे झील भी पूछ लेगा, क्योंकि चौसठ योगिनी मंदिर तो वो सबको पता है मुरैना में है, है ना, तो मुरैना में आपके खजुराहो में है। उसके बाद झील भी पूछ लेगा कि कौन सा चौसठ योगिनी मंदिर जो शिव शिव सागर झील के किनारे जो है स्थित है, तो ये आपको कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, ठीक है। इस मंदिर का जो आकार है वो कैसा? आयताकार है। आयताकार मतलब कैसा बेटा? ये रहता आयताकार, ठीक है। उसके बाद आता है आपका लक्ष लक्ष्मण मंदिर। कौन सा आता है बेटा? लक्ष्मण मंदिर, ठीक है। तो लक्ष्मण मंदिर जो आपका कौन सी पंचायतन शैली में निर्मित है, इसका निर्माण यशोवर्मन ने करवाया था। देखिए हर मंदिर का जो निर्माण इसमें जो दिया गया है अलग अलग ही दिया गया है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पर भगवान शिव की एक हज़ार फुट की प्रतिमा है। किसकी बेटा? भगवान शिव की एक हज़ार फुट की क्या है प्रतिमा स्थापित करी गई, जो कि चित्रगुप्त मंदिर में यह मंदिर सूर्य को समर्पित है। देखिए एक क्वेश्चन आपसे ये पूछ लेगा कि कौन सा ऐसा मंदिर है, मतलब शिव मंदिर है वो किसको समर्पित है, तो भगवान विष्णु का जो मंदिर है वो सूर्य देवता को समर्पित है। तो ये वाले जो लाइन है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है और ये भी एग्जाम में क्वेश्चन यहीं से ही पूछा जाता है, जो थोड़ा सा अलग होता है, ठीक है। चलिए दोस्तों ये डिस्क्रिप्शन आपको आई होप समझ में आया होगा। देख लीजिए और भी चीज़ें मैं इसमें लेकर आई हूँ आपको लिए, आपके आप लोगों के लिए। देखिए चित्रगुप्त मंदिर भी आपका यहाँ पर है। कहाँ पर है आपका? चित्रगुप्त मंदिर भी यहाँ पर है, ठीक है। देखिए चित्रगुप्त मंदिर का जो निर्माण है आपका गंडदेव ने करवाया था, ठीक है। इस मंदिर में गर्भगृह में स्थित सूर्य की प्रतिमा है और चित्रगुप्त की प्रतिमा भी यहाँ पर क्या स्थापित करी गई। मातंगेश्वर का मंदिर है, इसका निर्माण किसने कराया था बेटा? हर्षवर्मन में। जो मंदिर मातंगेश्वर मंदिर जो कि बाहर है, जिसका टिकट नहीं लगता है, जिसमें भगवान शिव भोलेनाथ की स्थापना है, ठीक है, वो कराया था किसने? हर्षवर्मन ने इसका निर्माण जो है करवाया था। भगवान शिव को समर्पित है और आठ फीट की मूर्ति है यहाँ पर। कितने फीट की बेटा? आठ फीट की जो है मूर्ति है, ठीक है। उसके बाद बात करती हूँ आपके विश्वनाथ मंदिर की। इसका निर्माण पंचायतन शैली में हुआ है और जो निर्माण किसने कराया था? धंगदेव वर्मन ने कराया था। किसने करवाया था बेटा? धंगदेव वर्मन ने कराया था। कब कराया था? एक हज़ार दो से एक हज़ार तीन ईस्वी में कराया था, जो कि भगवान शिव को समर्पित है। किसको समर्पित है? भगवान शिव को ही समर्पित है, ठीक है। फिर बात करती हूँ मैं पार्श्वनाथ का मंदिर भी यहाँ पर है, पंचायतन शैली में बना हुआ है, जो कि जैन मंदिर है। इसका निर्माण उन्नीस सौ पचास से उन्नीस सौ अस्सी के मध्य राजा यशोवर्धन के उत्तराधिकारी राज धंगदेव ने के शासक में हुआ था, ठीक है दो, दोस्तों। तो ये मैं आपको बता रही जो क्वेश्चन का लेवल है वो यहीं से ही उठकर आएगा, ठीक है दोस्तों।
देखिए फिर उसके बाद आता है आपका घटाई का मंदिर, यह पूर्वी समूह में स्थित है, अभी थोड़ी देर पहले ही बताया था। उसके बाद यह जैन मंदिर है, इस मंदिर में महावीर की माता के सोलह स्वप्नों को दर्शाया गया है। किसकी बेटा? महावीर की जो माता थी, है ना, महावीर की जो माता जी थी उनके सपनों को यहाँ पर दर्शाया गया है, ठीक है। फिर आता है आपका धुलादेव मंदिर, यह दक्षिण समूह में स्थित है। धुलादेव मंदिर भगवान शिव को समर्पित है। यह मंदिर वर्तमान में खंडित अवस्था में है और यह गर्भगृह में सहस्त्रमुखी शिवलिंग स्थापित करा गया। देखिए दोस्तों, अब इतने पुराने मंदिर होंगे तो खंडर तो होना ही है, क्योंकि देखिए मौसम का भी प्रकोप रहता है, जलवायु का भी रहता है, तो खंडित होना उनका निश्चित ही है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, ये इतने सारे मंदिर थे जिनके बारे में मैंने आपको शॉर्ट शॉर्ट नोट्स में लेकर आई हूँ कि आपको इनसे समझ में आया और क्वेश्चन आपके यहाँ यहीं से डेफिनेटली बने एग्जाम में, ठीक है। चलिए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट। देखिए बेटा ये रहा आपका आ, ये रहा आपका आ, कंदारिया महादेव का मंदिर। देखिए कंदारिया महादेव का मंदिर जब देखते हैं ना, कंदारिया मतलब क्या होता है बेटा? गुफा। कंदारिया मतलब क्या होता? गुफा। देखिए सामने से इस मंदिर को देखते हैं तो ये कैसा लगता है? गुफा के समान लगता है कि हम लोग कहाँ प्रवेश कर रहे हैं, गुफा में प्रवेश कर रहे हैं। और बेटा इसी मंदिर के अंदर आपके भगवान मतलब जो शिवलिंग जो है, संगमरमर के शिवलिंग जो है यहाँ पर स्थापित है आपके इसी मंदिर में। और ये जो मंदिर है आपके खजुराहो का सबसे बड़ा मंदिर है, कौन सा? कंदारिया मंदिर है, ठीक है। चलो आई होप कि आपको समझ में आया होगा दोस्तों। बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चलिए अब बात करते हैं हम लोग दोस्तों, क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है? भीम बेटवा भीमबेटका की पूर्व ऐतिहासिक गुफाओं की खोज किसने की थी? आ, बात किसकी हो रही थी बेटा? जो भीमबेटका की जो गुफाएं हैं उसकी खोज जो है किसने करी थी? तो ए बी सी डी चार ऑप्शन है, जिसमें से जो आपका राइट आंसर होगा बेटा बी होगा। राइट आंसर क्या होगा आपका? बी जो है राइट आंसर होगा। आ, क्या नाम है? बी एस वाकणकर जी। कि कौन है बेटा? बी एस वाकणकर जी इसके जो है राइट आंसर है, ठीक है। चलो इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग समझ लेते हैं। देखिए जो आपकी भीमबेटका की गुफा कहाँ पर स्थित है बेटा? भीमबेटका की गुफा आपकी रायसेन में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? रायसेन में स्थित है। और ये कहाँ पर आती है? आपके विंध्याचल श्रेणी में आती है। कहाँ आती है आपके विंध्याचल जो श्रेणी में या, या जो आपकी आती है ना, कौन से आपकी भीमबेटका की गुफा। खोज किसने करी थी आपकी इसकी? विष्णु, डॉक्टर विष्णुधर विष्णु वाकणकर जी ने इसकी खोज करी थी उन्नीस सौ सत्तावन से उन्नीस सौ अंठावन, मतलब ऐसा माना जाता है इन दोनों ईयर को ही जो है माना जाता है, ठीक है। और 2003 में कब बेटा? 2003 में इसको विश्व धरो विश्व धरोहर सूची में जो है इसको क्या करा गया था बेटा? शामिल इसको करा गया था, ठीक है। किसको? आपके जो भीमबेटका की जो गुफाएं हैं उसको जो है यहाँ पर शामिल आपका जो है किया गया था, ठीक है। उसके बाद मैं बात करती हूँ आपसे कि ये जो मंदिर है आपका, ठीक है, यहाँ पर ये कौन सा पूर्व पाषाण, पूर्व पाषाण से नवपाषाण काल के बीच की ये गुफाएं जो है मानी जाती है। कौन सी? जो आपका पूर्व पाषाण काल से लेके तो नव पाषाण काल की ये गुफाएं मानी जाती है। इसका बहुत सारे रीज़न है इसको ऐसा मानने का।
क्योंकि यहाँ पर जो है आपके सात सौ, सात सौ क्या प्राप्त करेंगे बेटा, शैल चित्र जो है आपके प्राप्त करेंगे, शैल चित्र, शैलाश्रय, 700 शैलाश्रय प्राप्त करे गए। इस शैलाश्रय में से जो था आपका, जो आपके 500 क्या है इसमें शैल चित्र है, 500 इसमें क्या है बेटा, शैल चित्र है, शैल चित्र है। इसमें पता है क्या दिया बेटा, ये जो शैल चित्र बने इसमें पूरे आदि मानव ने अपने जीवन में जो पूरा रूटीन जो उनका था वो उन्होंने उसमें ऐसे स्क्रेच करके बनाया। चाहे वो ऐसा मतलब बहुत सारे लोग आपस में खड़े होकर नृत्य बजा रहे हैं, ढोल बजा रहे हैं, कोई पशु का शिकार कर रहा है, धनुष लेके लोग जो शिकार करते थे, वो सारे ऐसे चित्रण उन्होंने बहुत ही खूबसूरत तरीके से उन्होंने आदि मानव मतलब वो बताना चाह रहे थे, चाहते थे कि उनका जो जीवन था वो किस प्रकार का था और किस प्रकार से उन्होंने आगे होकर अपने स्वयं की प्रगति की। तो वो सारा चित्रण जो है आपका यहाँ से भीमबेटका से मिलेगा, ठीक है। और बात करूँ मैं आपकी जो वाकणकर जी थे वह आपके नीमच के रहने वाले थे, नीमच में जो इनका जन्म हुआ था दोस्तों। और इनको जो है राष्ट्रीय, राष्ट्रीय पुरस्कार से पुरस्कृत करा गया इनको 2016 और 17 में दोस्तों। और देखिए ये जो आपका जो शैलचित्र है, शैलचित्र देखिए मैं आप लोगों के लिए बहुत अच्छा लेकर आई हूँ, मैं आपको दिखाती हूँ शैलचित्र। बहुत ही सुंदर गुफा है और आप लोग कभी भी जाएँ तो बिल्कुल जाना रायसेन में। देखिए ये मतलब उन्होंने कोशिश करी है कि देखिए ये आपका भालू जैसा दिख रहा है, है ना, ये शिकार का, ये जैसे कि किसी भी युद्ध के लिए अगर जा रहे हैं तो देखिए ये इस पर बैठे हुए हैं और घोड़े पर बैठे हुए हैं। कोशिश करिए घोड़ा बनाने की, ऐसा घोड़ा जैसा बना नहीं है लेकिन बहुत अच्छा बनाया है इन्होंने। और यहाँ पर तो बेटा कलर्स के यूज़ करने, इन्होंने, इन्होंने कलर्स के यूज़ करे हैं, रेड हुआ, वाइट हुआ, और ऐसे दो तीन कलर जो है इन्होंने यहाँ पर यूज़ करे हैं और ये बहुत सुंदर जो है इन्होंने चित्रण आप लोगों का दिया है, ठीक है। तो आई होप कि आपको ये वाला क्वेश्चन समझ में आया होगा दोस्तों। देखिए ये भी, ये वाइट कलर का है ना, ग्रुप में ये लोग कहीं कहीं पे ग्रुप में बहुत सारे समूह में नृत्य कर रहे हैं, कोई ढोल बजा रहा है, किसी को जानवर को मार रहा है, तीर लेके मतलब धनुष बाण लेके ये लोग शिकार करने के लिए जाते हैं। ये पूरा चित्रण उन्होंने जो उनकी दिनचर्या जो हुआ करती थी उसका चित्रण इन्होंने बखूबी यहाँ पर किया है, ठीक है दोस्तों। चलिए दोस्तों आई होप कि आपको समझ में आया होगा। बढ़ते हैं हम लोग हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कौन सा क्वेश्चन की ओर? नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन क्या है हमारा, बाघ की गुफाएं किस धर्म से संबंधित है? क्या क्वेश्चन है दोस्तों हमारा कि बाघ की गुफाएं किस धर्म से संबंधित है? एबीसीडी जो हमारे पास चार ऑप्शन दिए गए, एबीसीडी ऑप्शन दिए गए जिसमें से जो राइट आंसर होगा आपका बी होगा। राइट आंसर क्या होगा दोस्तों आपका बी होगा। ये कौन से धर्म से संबंधित है? आपके बौद्ध धर्म से संबंधित है। चलिए इसका डिस्क्रिप्शन देख लेते हैं। देखिए बाघ की जो गुफाएं हैं आपकी, देखिए बाघ की गुफाएं नाम इसलिए दिया गया क्योंकि यहाँ पर क्या होता था, अब प्राचीन जो समय था, एंशिएंट टाइम जो था, वहाँ पर बाघ आकर कुछ समय के रहे होंगे, उनका निवास होगा, इसीलिए इसका नाम क्या पड़ा, बाघ की गुफा, इसका जो है नाम पड़ा। ठीक है दोस्तों, अब मैं बात करती हूँ आपसे कि ये जो आपकी बाघ की गुफा ये कहाँ पर है आपके बेटा, मांडू जिले में। कहाँ पर है? मांडू जिले में है और बाघ नदी के किनारे। कहाँ पर है बेटा? बाघ नदी के किनारे। और कुक्षी तहसील है, कौन सी तहसील है? कुक्षी तहसील है। ठीक है दोस्तों, और ये गुफाएं पाँच से लेकर सातवीं शताब्दी की जो है मानी जाती है। किसकी बेटा? पाँच से लेकर सातवीं शताब्दी के बीच की जो है ये मानी जाती है। इनकी तुलना अजंता की जो गुफाएं आपकी उसके सम, अजंता की गुफाओं के समान जो है इसकी तुलना करी गई है। इसकी खोज 1818 में किसने करी बेटा? डोंगर फील्ड ने करी। किसने करी? डोंगर फील्ड ने आपकी जो है बाघ की गुफाओं की जो है खोज करी बेटा। यहाँ पर क्या था, पहले क्या थी बेटा आपकी जो नौ गुफाएं थी, पहले कौन कितनी गुफाएं थी आपकी जो है नौ गुफाएं थी, लेकिन अभी वर्तमान में कितनी बची बेटा? पांच गुफाएं जो है यहाँ पर शेष बची हुई। पांच गुफाएं यहाँ पर क्या बची बेटा? शेष बची है। और बात करती हूँ मैं आपसे कि उन्नीस सौ इक्यावन में, उन्नीस सौ इक्यावन में इसको क्या करा गया? राष्ट्रीय स्मारक जो है इसको घोषित करा गया। कौन सा बेटा? राष्ट्रीय स्मारक जो है आपको उन्नीस सौ इक्यावन में इसको जो है घोषित किया गया। और बेटा यहाँ पर इस बाघ की गुफाओं में भी बहुत सारी जो है चित्रकारियाँ करी गई है, जैसे कि इस तरीके प्रेम और विरह का जो है वर्णन यहाँ पर अपने को देखने को मिलता है। और जो मैं बात करूँ आपसे कि जो आ, मतलब गुफाएं नंबर जो अलग अलग गुफाएं हैं, पांच गुफाएं भी जो है अलग अलग नाम से अलग अलग मतलब इनमें अलग अलग चित्रण जो है किया गया है आपकी गुफाओं में, ठीक है। इसमें क्या है बेटा कि बाघ की जो गुफाएं हैं बस ये इसी कारण से ही, ही बहुत ज़्यादा क्या रही, फेमस रही, ठीक है। मेन तो इसके अजंता की गुफाओं से जो है तुलना करी गई। दूसरा आपका जो अठारह सौ अठारह में डोंगर ने जो है इसकी ये करी थी, खोज करी थी, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पर जो है और नौ गुफाएं थी पहले, लेकिन वर्तमान में भी कितनी हो गई, पांच गुफाएं जो यहाँ पर हो गई है, ठीक है। बस यही इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे इसी क्वेश्चन के। आई होप कि आपको समझ में आया होगा दोस्तों। बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए दोस्तों, ये लेकर आई हूँ मैं बाघ की गुफाएं। आप लोग तो जाओगे नहीं घूमने, तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं अपने बच्चों को मैं खुद ही यहाँ पर ऐसे दिखा दूँ उनको। देख लीजिए ये रही बाघ की गुफाएं, आप लोग जाना और घूमना, बहुत अच्छी अच्छी जगह है मध्य प्रदेश में, ठीक है, जहाँ पे हम लोग घूम सकते हैं। देखिए ये नदी आपकी बाघ नदी ये रही, हालांकि पानी अभी बहुत कम है, लेकिन अभी बारिश आएगी ना तो पानी बढ़ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। देखिए और यहीं पे ये जो आपके बाघ की गुफा में जो शिवलिंग है, ये देखिए शिवलिंग और ये पद चिन्ह है, ठीक है। चलो चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपका। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि उदयगिरी की गुफाएं। क्वेश्चन क्या है, उदयगिरी की गुफाएं कहाँ पर स्थित है? ए बी सी डी चार ऑप्शन है बेटा, जिसमें से राइट आंसर होगा आपका ए जो है राइट आंसर होगा, क्योंकि उदयगिरी की गुफाएं कहाँ आती है आपके बेटा जो है कहाँ पर आती है आपके उदयगिरी की गुफाएं? आपके विदिशा में आती है। कहाँ आती है बेटा उदयगिरी की जो गुफाएं आपके कहाँ आती है? विदिशा में आती है, ठीक है। इसके बारे में थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन हम लोग देख लेते हैं। देखिए देखिए उदयगिरी की गुफाएं, जो पुराना नाम क्या था इसका, नीचोगिरी। क्या नाम था इसका पुराना? नीचोगिरी इसका पुराना नाम था। स्थापना इसकी पांचवीं सदी में किसने करी? राजा राजा भोज के जो पुत्र थे उदयदित्य, उदयादित्य, उदयादित्य ने इसकी जो है क्या करी बेटा, खोज करी है। और यहाँ पर एक से लेके एक से मतलब नंबर एक, एक नंबर की मतलब टोटल कितनी गुफाएं, बीस गुफाएं बेटा। तो नंबर एक, नंबर एक से लेके नंबर लेकर नहीं, सिर्फ नंबर एक और नंबर बीस की जो गुफाएं हैं, ठीक है, ये दोनों जो गुफाएं आपकी कौन से धर्म से संबंधित है बेटा? जैन धर्म से संबंधित है। कौन से धर्म से संबंधित है आपके? जैन धर्म से वाली गुफाएं संबंधित। और बाकी जो शेष जो बची है आपकी, शेष जो बची वो कहाँ से बची बेटा? हिंदू धर्म से संबंधित है। किससे? हिंदू धर्म से जो है संबंधित है, ठीक है। उसके बाद बात करती हूँ जो प्रथम गुफा आपकी, प्रथम जो गुफा है इसको क्या बोला गया है? सूरज गुफा बोला गया है। क्या बोला गया है बेटा? सूरज गुफा। प्रथम वाली जो गुफा है मतलब जो जैन धर्म से जो संबंधित थी, गुफा नंबर एक और गुफा नंबर बीस जैन धर्म से संबंधित है। शेष जो बची हुई गुफाएं आपकी किससे है बेटा? आपके हिंदू धर्म से संबंधित है। और पहली गुफा को क्या बोला, पहली गुफा का जो नाम दिया गया वो क्या है? सूरज गुफा दिया गया है, जो कि जैन धर्मों से संबंधित है। उसके बाद बात करती हूँ मैं चौथी गुफा की बात करती हूँ। किसकी बेटा? चौथी गुफा की जो मैं बात करती हूँ तो इसको बिन की गुफा बोला गया है। किसकी? बिन की गुफा जो है इसको बोला गया है। याद रखना ये वाला क्वेश्चन, क्योंकि देखिए उसको तो क्वेश्चन पूछना है आपसे, वो कहीं से भी पूछ लेगा। तो चौथी जो आपकी गुफा है, चौथी गुफा को बिन की गुफा जो बोला गया, क्योंकि बेटा यहाँ पर शिवलिंग जो है आपका, शिवलिंग भोलेनाथ जी का जो है यहाँ पर स्थापना है। उसके बाद बात करती हूँ बेटा मैं आप, आप लोगों से पांचवी जो गुफा है, पांचवी जो गुफा है इसमें जो है आपके, इसमें बारह अवतार की जो प्रतिमा बनी है, बारह अवतार की जो प्रतिमा बनी हुई है, ठीक है। और तेरह, तेरहवा जो, तेरहवीं जो गुफा है, कौन सी बेटा? तेरहवीं जो गुफा है, इस गुफा में शेषनाग, शेषनाग पर शयन मतलब भगवान विष्णु जी की प्रतिमा बनी हुई है। कौन सी? तेरहवीं गुफा में, मतलब भगवान विष्णु लेटे हुए हैं ऐसे हाथ करके, उनके हाथ में चक्र है, कमल का है, फूल है, ये सब ऐसे भर के आराम करके बैठे हुए हैं। और लक्ष्मी जी जो उनके पैर दबा रही वैसी वाली है प्रतिमा। तो वो जो कहाँ पर बनी बेटा? तेरहवीं जो गुफा है वहाँ पर ये भगवान विष्णु जी की ऐसी प्रतिमा है यहाँ पर, ठीक है। चलिए दोस्तों, आई होप कि आपको ये वाला क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा। दोस्तों बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए दोस्तों ये रही आपकी जो है उदयगिरी की गुफाएं, ये रही, देखिए बहुत ही सुंदर है और आप लोग जाइएगा घूम कर आइएगा, बहुत अच्छी जगह है, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि भर्तृहरि की गुफाएं कहाँ स्थित है? कौन सा क्या क्वेश्चन है दोस्तों? भर्तृहरि की गुफाएं कहाँ पर हैं? ए बी सी डी हमारे पास जो है चार ऑप्शन है, जिसमें से उज्जैन में आपका कौन सी गुफाएं? भर्तृहरि की गुफाएं हैं, ठीक है। इसके बारे में देख लेते हैं हम लोग। यह गुफाएं उज्जैन से बारह किलोमीटर दूर। देखिए दोस्तों आप लोग उज्जैन बहुत ही नियरेस्ट से आप लोग जाइएगा और देख कर आइएगा, बहुत अच्छी जगह है, ठीक है। यह बारह किलोमीटर दूर कालिया देव महल के समीप है। कहाँ पर? कालिया महादेव, कालिया देव का जो मंदिर है वहाँ पर समीप है। इसका निर्माण राजा भर्तृहरि की याद में परमार वंश के राजा ने ग्यारहवीं शताब्दी में करवाया था। किसने बेटा? परमार वंश के जो राजा थे उन्होंने भर्तृहरि जो थे राजा, उनकी याद में निर्माण जो करवाया था। यहाँ पर गुफाओं की कितनी संख्या है? कुल नौ संख्या है, लेकिन वर्तमान में पाँच ही है। यह रंगीन चित्रों के लिए भी क्या है प्रसिद्ध है। रंगीन चित्रों के लिए भी ये गुफाएं जो प्रसिद्ध है। मतलब यहाँ से क्या होता था कि किलो, एक किले से दूसरे किले तक के जाने के लिए गुप्त मार्ग भी था, अलग-अलग गुफाएं थी। इन अलग-अलग गुफाओं में कुछ ऐसी गुफाएं जिन्हें बहुत चमत्कारी गुफाएं भी बोला जाता था, जहाँ पर क्या हुआ कि कोई इंसान जो है विलुप्त हो गया था वहाँ से, और मैं, हम लोगों ने तो ऐसी रूमर्स भी सुनी हुई कि यहाँ पर कोई बारात जा रही थी, किसी की शादी होते थे और वो बारात भी वहीं से लुप्त हो गई उसी रास्ते से, कि वो रास्ता कहीं और ही जो है निकलता था। तो अभी वर्तमान में उस रास्ते को जो है बंद कर दिया गया है और आ, और जो गुफाएँ होती हैं उनमें इतना ज़्यादा सफोकेशन होता है क्योंकि एयर कहीं से आती नहीं है। भगवान शिवलिंग की भी यहाँ पर स्थापना है कहीं कहीं पे, ठीक है, इन गुफाओं में। तो आप लोग जाइएगा और विजिट करके बिल्कुल आइएगा, है ना। देखिए दोस्तों ये रही आपकी, देखिए ये पूरी नहीं है ये गुफाएँ, बहुत बड़ा है जो उसका जो क्षेत्र है भरथरी की गुफाएं का बहुत ही बड़ा है। तो ये छोटा सा लेकर आई हूँ मैं कि हाँ ऐस, ऐसा टाइप का ऐसे पत्थर है जो पुराने जो पत्थर होते थे उसी टाइप का जो ये बना हुआ है, ठीक है दोस्तों। चलिए बढ़ते हैं हम लोग हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। मध्य प्रदेश में स्थित गोविंद महल को और किस अन्य नाम से जाना जाता है? देखिए गोविंद महल वाला क्वेश्चन मैं इसलिए लेकर आई हूँ दोस्तों क्योंकि ये वाला क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछा गया। तो एबीसीडी जो है आपके पास चार ऑप्शन है, जिसमें से राइट आंसर होगा आपका सी जो है राइट आंसर होगा। सतखंड महल को किस नाम से जाना जाता है बेटा? आपके गोविंद महल के नाम से जाना जाता है। देखिए इसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ दोस्तों। देखिए सतखंड महल मध्य प्रदेश के दतिया में, दतिया जिले में स्थित है। कहाँ पर है बेटा? दतिया जिले में स्थित है। इस महल को वीर सिंह पैलेस के नाम से भी जाना जाता है। देखो तीन नाम हो गए, एक तो गोविंद महल हो गया, सतखंड महल हो गया, तीसरा कौन सा आपका वीर सिंह पैलेस हो गया, ठीक है। निर्माण, इसका निर्माण किसने करवाया था बेटा? आ, किसने निर्माण करा था इसका? बुंदेला राजा वीर सिंह ने, वीर सिंह जूदेव ने इसका जो क्या करवाया था, निर्माण जो है इसका करवाया था। कब करवाया था? 1618 में, है ना। विशेषता यह है कि यहाँ पर लोहे की लकड़ी का प्रयोग प्रयोग जो है नहीं करा गया। क्या करा? लोहे की लकड़ी का कोई प्रयोग नहीं करा गया। नौ वर्षों में तैयार हुआ था यहाँ और पैंतीस लाख रुपए का यहाँ पर अनुमानित जो है खर्चा आया था। किसको बनाने में? सतखंड महल को। और सतखंड महल से क्वेश्चन एग्जाम में आता है, या तो आपसे पूछ लेगा कि सतखंड महल कहाँ है, सतखंड महल का अन्य उपनाम पूछ लेगा, सत्य सतखंड महल का निर्माण किसने करवाया था ये पूछ लेगा, ये पूछ लेगा कि उसमें किस लोहे का यूज़ हुआ या नहीं, या फिर उसको बनाने में कितने वर्ष लगे, या ये पूछ लेगा कि जो है आपका कितने रुपये जो खर्च आया था, टाइमिंग कितना लगा था। तो दोस्तों एक ही क्वेश्चन से हम लोगों ने कितने सारे क्वेश्चन रेडी कर लिए, है ना। आई होप कि आपको ये वाला क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा दोस्तों, ठीक है। देखिए ये रहा आपका सतखंड महल, ठीक है। आप लोग तो जाएंगे नहीं तो मैं यहीं से दिखा देती हूँ। ये रहा सतखंड महल, बहुत ही खूबसूरत है। और दोस्तों सच बताऊँ, मैं जब ऐसी चीज़ें देखती हूँ तो मेरा मन होता है काश वापस से मैं पिछले वाले टाइम में चले जाऊँ, है ना। <laughs> मुझे बहुत पसंद है ऐसी जगहों पर घूमना। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट नेक्स्ट टाइम और भी अच्छी अच्छी चीज़ें मैं आप लोगों के लिए लेकर आऊँगी दोस्तों। आप लोग इसी तरीके से आगे बढ़ते रहिए, मेहनत करिए और अपने परिवार का नाम रोशन करिए दोस्तों। थैंक यू, जय हिंद।